सो दोस्तों, subsidy लेने के लिए हमें क्या करना चाहिए? आप लोग कई लोग पूछते हैं कि subsidy इतना समय क्यों लग रहा है, क्यों नहीं आ रही subsidy हमारी, क्या करना चाहिए हमें subsidy लेने के लिए? क्योंकि हमें एक साल हो गया, दो साल हो गया, डेढ़ साल हो गया, तीन साल हो गया, लेकिन subsidy नहीं आ रही। क्यों नहीं आ रही, क्या वजह है इसके पीछे? हमने जाना ही नहीं कभी, हमने कभी सोचा ही नहीं कि हमारी subsidy क्यों नहीं आ रही है। हम बस देखते रहे, इंतजार करते रहे, लेकिन subsidy के बारे में पता ही नहीं किया। तो दोस्तों, मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं, बताना चाहता हूं कि अगर आपकी subsidy में छः महीने या आठ महीने से ज़्यादा समय हो गया है तो आप फॉलोअप लेना शुरू करिए। आप बैंक से फॉलोअप लीजिए, बैंक आपको सही जवाब नहीं देते तो बैंक के ऊपर जाइए, नोडल एजेंसी जो होती है, नोडल ऑफिसर होते हैं बैंक के, उनसे बात करिए, वो आपको जवाब देंगे। साथ ही साथ आप CNA यानी सेंट्रल नोडल एजेंसी है जो subsidy के लिए बनाई गई, आप उनसे फॉलोअप करिए। आप तब तक फॉलोअप कर लीजिए जब तक आपकी subsidy नहीं आती है। मैं आपको CNA की सारी ईमेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दूंगा, आप वहां से ले सकते हैं, और बैंक की आईडी तो आप खुद बैंक से ले सकते हैं जहां से आपने लोन लिया है। सो दोस्तों, मैं यही कहूंगा आपसे फॉलोअप लें, पीछे पड़े लोगों के। अगर ऐसा नहीं करेंगे आपको तो subsidy डिले होगा और एक समय के बाद subsidy डेड हो जाएगी। तीन साल चार साल बाद कौन याद रखता है आपको subsidy मिलनी चाहिए। तो दोस्तों, इस चीज़ को सीरियसली लें और अपनी subsidy लेने के लिए थोड़ा सा फॉलोअप लें, क्योंकि ये हमारा काम है subsidy लेना। बैंक का कुछ भी नहीं जाएगा अगर subsidy आपको नहीं मिलेगी। प्रधानमंत्री आवास योजना यानी CNA में किसी जो लोग बैठे उनका कुछ नहीं जाएगा, subsidy आपको नहीं मिलेगी। फर्क सिर्फ आपको पड़ेगा, क्योंकि आपने बहुत उम्मीद से लोन लिया था कि subsidy आएगी तो हमारी किस्त कम हो जाएगी, हमारा इतना लोड कम हो जाएगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो दोस्तों आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। सो मैं यही कहूँगा, सो दोस्तों आप पीछे पड़ जाइए बैंक के, आप फॉलोअप लेना शुरू करिए, इतना फॉलोअप लीजिए, परेशान कर दीजिए बैंक को जब तक आपको सही जवाब नहीं देते। आप इतना मेल करिए उनको, इतनी बार बात करिए, इतने सारे रिमाइंडर डालिए मेल पे कि उनको जवाब आपको देना पड़े।